नमस्कार दोस्तों, सिक्सेंस की ओर से तथ्यों से भरपूर एक और वीडियो में आपका तहे दिल से स्वागत है दिली भारत की राजधानी है ऐसे दिल वालों का शहर भी तो कहते हैं दिली बेहत खास, खुबसूरत और रोचक स्थानों से भरपूर शहर है यहां किंद्री सरकार का मुख्याले भी है दिल्ली अजूबों का शहर है और यहां देखने लाए कई जगहें मौजूद है देश की राजधानी होने के साथ साथ ऐसे कई तथ्य हैं जो से बेहत खास बनाते हैं चली जानते हैं दिल्ली के बारे में 25 गजब के तत्यों को जो आपके होश उड़ा देंगे जो हमारे नए दर्शक है ना चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी जरू दबा देना क्या आपको पता है दिल्ली हमेशा से ही भारत की राजधानी में ही थी जब भारत देश गुलाम था तब ब्रिटिश लोगों द्वारा 1911 से 1912 की बीच कलकत्ता की जिगा दिल्ली को भारत की राजधानी बनाया गया पहले भारत की राजधानी कलकत्ता थी दिल्ली की अबादी एक करोड़ दस लाख है महानगर की अबादी को देखा जाए तो ये लगभग एक करोड़ साथ लाख है इसके कारण दिल्ली एक घना अबादी वाला शहर है और भारत का दूसरा सबसे ज़्यादा जनसंक्या वाला शहर भी दिल्ली में सबसे ज़ादा उद्योग धंदे हैं जिसके कारण यहां प्रदूशन बहुत अज़ाता है यहां प्रदूशन का इतना बुरा सार है कि 5 साल से कम उम्मर वाले एक लाह बच्चे प्रदूशन के चलते मर जाते हैं शहर की कुल मौतों में 12.5 प्रदूशन के कारणी तो होती है दिल्ली एक बेहद उन्नत शहर है और देश के व्यवसाइक के इंद्र भी यहां कमपनी और कार खानों के संक्या बड़ी ज़ाता है क्योंकि दिल्ली में फायरफाइटर लोगों की संक्या बोट है दिल्ली में 50 फायरफाइटर स्टेशन मौँद हैं और आप 3000 फायरफाइटर्स को हर समय फोन कर सकते हैं दिल्ली का इंदरा गांधी रास्ट्रिय हवाई अड़ा शहर का मुख्य प्रवेश दुवार है। आपको पता है दिल्ली एक घनी आबादी वाला शहर है और व्यवसाई केंदर भी यहाँ लोगों को रोज सफर करना पड़ता ही है और यहाँ के लोग सारवजनिक परिवहन परणाली का इस्तिमाल करते हैं जो दिल्ली में देश की सबसे बड़ी परिवहन परणालीों में से एक है फैक्ट नमर 18 वाहनों के मामने एक और तथ्य दिल्ली के नाम है वो यह कि दिल्ली में ही सबसे ज़्यादा वाहनों के रजिस्ट्रेशन कराए गए है जिसका मतलब है भारत में सबसे ज़्यादा वाहन दिल्ली में खरीदे जाते हैं फैक्ट नमर 17 अब आपने दिल् अगर आप दिल्ली के रहने वाले या फिर दिल्ली जाना चाहते हैं तो फिर आपको लोटस टेंपल जरूर जाना चाहिए दिल्ली में मौझूद लोटस टेंपल शहर की सबसे बहुतरीन सनरचना है लोटस टेंपल में हर रोज एक लाख से ज्यादा लोग आते है फैक्ट नमर चौदा दिल्ली ने 600 इसा पूरू से कई राजनीतियों वेवसायों और सभिताओं को देखा दिल्ली भारत का ऐसा शहर जिसे कई बार बनाया गया और तोड़ा गया दिल्ली भारत के सबसे पुरानी शहरों में से एक है फैक्ट नमर तेरा बहुत से लोगों वो लगता है कि दिल्ली और नई दिल्ली दोनों अलग लग जगए है दरसल नई दिल्ली एक राज धानी है बलकि दिल्ली एक राज्य इसके साथ साथ दिल्ली एशिया में मसालों की सबसे बड़ी बाजारों का घर भी है दिल्ली में शाओ चालया का एक अनूठा संग्रालया है सुनने में हैराणी बरा लग रहा होगा ना लेकिन इस संग्रालय में सुचता का इतिहास मौजूद है इसे सुलब अंतर राश्ट्रिय द्वारा चलाया जाता है इसंग्रेले को 1922 में डॉक्टर बिंदेशुवर पाठक दौरा स्थापित किया गया था दिल्ली की सुरक्षा में सबसे बड़ा तथ्या है कि पहले दिल्ली में 14 सुरक्षा दौरार होते थे जिसमें 5 दौरार आज में मौजूद है कश्मीर दौर रोबर्ट स्मित दौरा 1835 में बनाया गया और दिल्ली के कई दर्वाजे बेहत प्रसिद्ध है भारत और दिल्ली के लोगों लिए गर्व की बात है कि 2010 में दिल्ली में आयोजित कॉमनवेल्ट गेम्स में भारत सबसे ज़ादा महगा बीजबान था ये कारिकरेम शांदार हो देखने लाइक था दिल्ली में हुआ ये आयोजन दिल्ली को और वे खास बनाता है दिल्ली में सिर्फ इंटों से बनी दुनिया की सबसे उची मिनार है जी आपने सही सोचा कुतोब मिनार ही दुनिया की सबसे उची इंटों की बनी मिनार है इसे 1220 में दिल्ली के शाशा कुतुब दीन एबक द्वारा बनाया गया था दिल्ली भारत का सबसे बड़ा शहर है दिल्ली को 11 पलिटिकल जोन्स में माटा है इन जोन्स को भी 95 प्लिस्टेशन में बाटा गया है बटवारे के अधार पर ये भारत का पहला और अबादी के अधार पर दूसरा बड़ा शहर है फेक्ट नमर पाँच क्या आपको पता है दिल्ली का एक दूसरा नाम भी है अगर नहीं पता तो जान लीजिए दिल्ली को लुटियोंस दिल्ली भी कहते है बिटिश शासन के दौरान नहीं दिल्ली को एडवर्ट लुटियेंस और हरबर्ट बेकर दौरा बनाया गया इसलिए इसे लुटियें दिल्ली का नाम दिया गया फेक्ट नमर चार अगर आप पक्षी प्रेमी है तो दिल्ली आपके लिए रहने लाइक शहर है क्योंकि दिल्ली ही दुनिया के सबसे ज़ादा पक्षी प्रजाति वाली राजधानी है नई दिल्ली कई तरह की पक्षी प्रजातियों का घर है इसलिए यहां आपको प्राकरतिक सौंदेरे भी देखने को मिलेगा फेक्ट नमर तीन दिल्ली की आबादी बहुत अधिक होने के कारण यहां सबजियों और फलों की मांग भी बहुत अधिक है इसलिए यहां भारी मात्रा में सबजियों की बिक्री होती है इसलिए दिल्ली की बाजार एशया की सबसे बड़ी फलों और सबजियों की बाजार है फैक्ट नमर दो, भारत की सबसे बड़ी मस्जिदों में से एक जामा मस्जिद भी दिल्ली में है जामा मस्जिद भारत की प्रसिद मस्जिदों में से एक है इसे लोगों द्वारा भारत की सबसे पयुत्र मस्जिद भी माना जाता है दोस्तों ये तथ्य थोड़ा चिंता जनक जरूर है लेकिन इसे नकारा नहीं जा सकता दिल्ली में अक्सर भुकम पाते रहते हैं सिर्फ 2013 में दिल्ली ने 12 भुकम पनुभव किये दिल्ली में रहने वालों के लिए एक बड़ी समस्या भी है आपको दिल्ली के बारे में सबसे रूचक तथे कौन से लगा कॉमेंट करके बताईए और वीडियो से समधित कोई सवाल या सुझाव है तो कॉमेंट में बता दीजिए ऐसे ही रोमांचक और मज़दार वीडियो देखने के लिए जुड़े रहिए सिक्स सेंस चैनल के साथ भन्नेवाद झाल